उषा बजाज हत्या मामले में पकड़ा गया कातिल। कातिल भी आंदोलन में पुलिस के खिलाफ कर रहा था नारेबाजी। इसने हत्या के बाद लूट की रकम का कर दिया था सभी को भुगतान। श्रीगंगानगर जिले के श्रीबिजयनगर कस्बे में पेट्रोल पंप व्यवसायी की पत्नी उषा बजाज का हत्यारा युवक पुलिस थाने के बाहर पुलिस के खिलाफ जन आक्रोश आंदोलन में शामिल था। धरना स्थल पर पुलिस के खिलाफ नारेबाजी करने वालों में शामिल कातिल खुद भी हाथ ऊपर उठाकर हत्यारों को पकड़ने की मांग को लेकर नारे लगा रहा था। थाना प्रभारी फूलचंद शर्मा ने बताया कि उषा बजाज की हत्या करने और घर से पौने तीन लाख रुपए की नकदी व जेवरात लूटने के आरोप में 24 वर्षीय रामदेव उर्फ रामू कुमावत को कल शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया था। थाना प्रभारी ने बताया कि रामदेव मार्बल का मिस्त्री है। उसने राजेंद्र बजाज के घर मार्बल लगाने का काम किया था। ऐसे में उषा बजाज उसे पहचानती थी। घटना के दिन रामू कुम्हार अकेला ही राजेंद्र बजाज के घर गया था। वो कर्ज में डूबा हुआ था, उसे रुपयों की जरूरत थी। वो जानता था कि पेट्रोल पंप बिक्री की राशि राजेंद्र बजाज के घर पड़ी रहती है। रामू घर में आया और अलमारी से रुपए निकालने लगा तो उषा बजाज ने विरोध किया। रामू ने उषा बजाज को धक्का दे दिया। उषा बजाज का सिर बेड से लगा तो वो बेहोश हो गई। इसके बाद रामू ने कैश चुराया। थाना प्रभारी ने बताया कि हत्या आरोपी रामदेव उषा बजाज की हत्या करने के उद्देश्य से नहीं गया था, लेकिन उसे लगा कि उषा बजाज बच गई तो वो बता देगी कि कैश किसने चुराया है, वो पकड़ा जाएगा। इसके बाद रामू कुम्हार ने उषा बजाज का गला दबा दिया और उसके पहने जेवरात उतार लिए। थाना प्रभारी ने बताया कि हत्या की वारदात के बाद रामू घर चला गया और उधर आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर पुलिस थाने के बाहर धरना शुरू हो गया। इसी धरने में मार्बल मिस्त्री रामू भी शामिल हो गया ताकि उस पर कोई भी संदेह ना करे। वो रोज धरना प्रदर्शन में आता था। इसके साथ साथ उसने अपनी देनदारियों को भी चुकता करना शुरू कर दिया। थाना प्रभारी ने बताया कि रामू आर्थिक रूप से इतना टूट चुका था कि उसकी मोटरसाइकिल की भी छह किश्तें बकाया चल रही थी। उसने बकाया किश्तें भी भर दी। जिन लोगों से फाइनेंस पर रुपया उठाया था उनका भुगतान भी कर दिया। उसने बचत के लिए बीस हजार रुपए बैंक खाते में जमा भी करवा दिए। कुछ समय पहले रामू ने विजयनगर की मोबाइल शॉप से सोलह हजार रुपए का मोबाइल फोन उधार में लिया था। बदले में दुकानदार को चेक दिया था और दो दिन पहले ही उसने दुकानदार को सोलह हजार रुपए देकर अपना चेक वापस ले लिया था। थाना प्रभारी ने बताया कि घटनास्थल का निरीक्षण करने के बाद मिले मालूमात के आधार पर उन्होंने कुछ बिंदुओं को ध्यान में रखते हुए जांच आगे बढ़ाई और सफलता मिल गई। उन्होंने जांच के दायरे में उन लोगों को शामिल किया जो घर वालों के परिचित थे और आर्थिक रूप से मजबूत नहीं हैं।
दूसरा, वारदात के बाद किन किन लोगों ने अपना कर्जा चुकाया, इसी दिशा में उन्हें सफलता मिली और ब्लाइंड मर्डर का खुलासा हो गया। थाना प्रभारी ने बताया कि लूटी गई रकम और जेवरात बरामद करने के लिए आरोपी को अदालत में पेश करके रिमांड पर लिया जा रहा है। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।